Hello friends, welcome to our channel PhaRma ki duniya। तो आज का हमारा नया वीडियो एक नए सब्जेक्ट पे है। सब्जेक्ट का नाम PHARMACOLOGY। PHARMACOLOGY बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होने के साथ-साथ मेरा खुद का फेवरेट सब्जेक्ट है। ये सब्जेक्ट फार्मेसी स्टूडेंटों के साथ-साथ medical student like MBBS student and nursing student भी पढ़ते हैं। इस सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए आप स्टैंडर्ड बुक लिपिनकॉट, के डी त्रिपाठी और पद्मा विजय की बुक्स को यूज कर सकते हैं। मेरा पर्सनल जो फेवरेट है वो के डी त्रिपाठी है। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो basic introduction of PHARMACOLOGY along with pharmacokinetic and pharmacodynamic है। हमने अपना ये नोट्स बहुत ही बेसिक्स वर्ड का यूज़ करके बनाया है और स्पेशली उन स्टूडेंटों के लिए जो PHARMACOLOGY को पहली बार पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं। तो चलिए हम अपने बेसिक इंट्रोडक्शन ऑफ PHARMACOLOGY को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले PHARMACOLOGY का इंट्रोडक्शन ही देखते हैं, PHARMACOLOGY होता क्या है। तो PHARMACOLOGY टू ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है, फार्माकोन एंड लॉगस। ठीक है, फार्माकोन का मतलब क्या होता है? ड्रग्स या मेडिसिन, एंड लॉगस का मतलब होता है टू स्टडी। ठीक है, तो PHARMACOLOGY का मतलब क्या हो गया? PHARMACOLOGY is all about study of drug, मतलब इसमें हम ड्रग्स की स्टडी करते हैं। तो आपको कन्फ्यूजन होगा यहाँ पे ड्रग्स और मेडिसिन दोनों लिखा है, इसका मतलब क्या होता है? ड्रग्स क्या है? ड्रग एक केमिकल कंस्टिट्यूएंट है जो कि रॉ फॉर्म में होता है, डोजेस फॉर्म में कन्वर्ट होने से पहले, जो डोजेस फॉर्म में कन्वर्ट नहीं हुआ हो, ठीक है, वो हमारा एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स होता है जिसको हम बोलते हैं ड्रग्स। एंड मेडिसिन क्या होता है? मेडिसिन हमारा डोजेस फॉर्म में कन्वर्ट हो गया होता है। हमारे जो एक्टिव एपीआई में अगर हम colouring agent, flavouring agent, excipient और भी चीज़ें मिलाते हैं और उनको हम डोजेस फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, लाइक टैबलेट, कैप्सूल्स में कन्वर्ट करते हैं, तो वो हमारा क्या हो जाता है? मेडिसिन। तो आपको ड्रग्स और मेडिसिन में कन्फ्यूजन नहीं होगा, ठीक है, आप इस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। फिर से आते हैं हम अपने टॉपिक पे कि PHARMACOLOGY क्या है। तो हमने बोला PHARMACOLOGY क्या है? All about study of drugs. All about study of drugs मतलब इसमें हम ड्रग्स की स्टडी करते हैं, ड्रग्स के बारे में स्टडी करते हैं। क्या स्टडी करते हैं? ड्रग्स इफेक्ट ऑन बॉडी। पहला क्या है? ड्रग्स का इफेक्ट हमारी बॉडी पे क्या हो रहा है। Second, body's response for the drug, हमारी बॉडी क्या रिस्पॉन्स शो कर रही है पर्टिकुलर उस ड्रग्स के लिए। ये दो टर्म को हम अपने PHARMACOLOGY सब्जेक्ट में पढ़ते हैं।
ठीक है, इसी को हम दूसरे तरीके से डिफिनीशन लिख सकते हैं। It is a branch of a science which deals with the study of pharmacodynamic and pharmacokinetic. Pharmacodynamic में हम ड्रग्स के इफ़ेक्ट की स्टडी करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है फर्स्ट ना, ड्रग्स की इफ़ेक्ट की स्टडी करते हैं। एंड फार्माकोकाइनेटिक में हम बॉडी क्या रिस्पॉन्स वो करता है ड्रग्स के लिए उसकी स्टडी करते हैं। तो हमें अगर आपको इतना तो समझ में आ गया होगा कि फार्माकोलॉजी को समझने से पहले फार्माकोडायनेमिक एंड फार्माकोकाइनेटिक अगर आपको अच्छे से समझ में आ गया तो आपको फार्माकोलॉजी समझ में आ जाएगी। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। ड्रग्स क्या है, अभी हमने यहाँ पे ड्रग्स दिया तो ड्रग्स के बारे में और डिटेल में थोड़ा समझ लेते हैं कि क्या होता है ड्रग्स, क्यों हम ड्रग्स का यूज़ करते हैं। ठीक है, तो ये केमिकल सबस्टेंस है, मैंने पहले ही बोला केमिकल सबस्टेंस होता है, रॉ फॉर्म में होता है। ठीक है, जिसका यूज़ हम डायग्नोसिस, प्रिवेंशन एंड ट्रीटमेंट करने के लिए करते हैं किसी भी डिजीज़ की। हमें कोई डिजीज़ हुआ है उसको डायग्नोस कैसे करेंगे, प्रिवेंशन कैसे करेंगे, ट्रीटमेंट कैसे करेंगे, ठीक है, उसके लिए हम ड्रग्स का यूज़ करते हैं। तो हम एक एक टर्म्स को समझते हैं। यहाँ पे तीन टर्म्स दिए हुए हैं, डायग्नोसिस, प्रिवेंशन एंड ट्रीटमेंट। एक एक को समझते हैं। डायग्नोसिस क्या होता है? डायग्नोसिस का मतलब अगर आपको कोई डिजीज़ हुआ है, ठीक है, इन केस कोई डिजीज़ है तो आप फिजिशियन के पास जाते हो, तो फिजिशियन कि आपको कौन सी डिजीज़ है, ठीक है, उसको करेक्ट मतलब उसको कंफर्म करने के लिए कोई टेस्ट करता है, ठीक है, डायग्नोस करता है, ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल एक्सरे करता है ना। अब आप बोलोगे कि एक्सरे में ड्रग्स का क्या यूज है ना, एक्सरे में तो मशीन यूज होती है, एब्सोल्युटली राइट, एक्सरे में मशीन का यूज होता है, बट कुछ केसेस में क्या होता है, नॉर्मल केसेस में क्या होता है, एक्सरे कराते टाइम जो एक्सरे की रेज होती है ना, उनका इमेज जो है वो प्रॉपर उतना विजुअल नहीं होता, उतना क्लियर नहीं हो पाता है। तो हम क्या करते हैं, ओरल रूट से उस इमेज को क्लियर करने के लिए, विजुअल करने के लिए ओरल रूट से बिस्मथ सल्फेट लेते हैं। ठीक है, ये सस्पेंशन क्या करता है, सस्पेंशन हमारे स्टोमक में जाके स्टोर हो जाता है। फिर एक्सरे की जो रेज हैं, जो ड्रग्स हमारे एब्जॉर्ब हुआ है, ये ड्रग्स जो है, ड्रग्स को एब्जॉर्ब करके जो स्टोमक में हमारे स्टोर हुआ है उसको एब्जॉर्ब करके एक फ्लोरोसेंस लाइट को इमिट करती हैं, जिसकी वजह से जो हमारे एक्सरे की रेज है वो बहुत ही ज़्यादा क्लियर और विजुअल हो जाती हैं। ठीक है, एंड प्रिवेंशन, प्रिवेंशन क्या है, अगर आपको कोई डिजीज़ ना हो उसके लिए पहले से आप कोई ट्रीटमेंट ले रहे हो, जैसे वैक्सीन्स ले रहे हो, ये हमारा प्रिवेंशन में आ गया। जैसे पोलियो की वैक्सीन्स होती है, दो बूंद ज़िंदगी की, ठीक है, अमिताभ बच्चन ऐड करते हैं ना। और कोविड नाइन्टीन अभी तो सबसे ज़्यादा फेमस है कोविड नाइन्टीन। कोविड नाइन्टीन अभी कोविड हो ना हमें, इसके लिए हम लोग पहले से ही वैक्सीनेटेड हो जा रहे हैं, वैक्सीन्स लगवा रहे हैं। तो ये हमारा किसी भी डिजीज़ के लिए प्रिवेंशन है, पहले से बचाव कर रहे हैं कि वो डिजीज़ हमें हो ही ना। तो जैसे वैक्सीन्स का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, वैक्सीन्स भी हमारी एक ड्रग्स है। एंड then treatment, treatment में क्या है, ट्रीटमेंट में कोई भी डिजीज़ हुआ है उसको ट्रीट करने के लिए हम दवा ले रहे हैं, एंटीबायोटिक्स लेना। जैसे फॉर एग्जांपल ले लो ना कि हम हमें फीवर हुआ हुआ है, ठीक है, फीवर हुआ है तो हमारा टेम्परेचर क्या है, बहुत ही ज़्यादा हाई है, ठीक है, तो हमने पैरासीटामोल लिया। पैरासीटामोल जब लिया, पैरासीटामोल क्या करेगा, हमारे टेम्परेचर को रिड्यूस कर देगा, ठीक है, हमारा फीवर कम हो जाएगा। तो ये हमारा ट्रीटमेंट है, ठीक है। वैसे ही हमने पेन किलर लिया, हमारा पेन कम हो गया, हमें पेन हो रहा है, हमने पेन किलर लिया, पेन हमारा कम हो गया, तो ये हमारी ट्रीटमेंट है, तो हम ड्रग्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। अब हमारा जो दो हमने कीवर्ड यूज़ किए हैं, ड्रग्स का effect on body and body का रिस्पॉन्स फॉर द ड्रग, ये दो जो हमारे टर्म्स हैं ना, फार्माकोकाइनेटिक एंड डायनेमिक, ये हमारी पूरी फार्माकोलॉजी है। तो इनको वन बाय वन हम समझते हैं। सबसे पहले हम drugs effect on the body, ठीक है, drugs effect on the body मतलब क्या होता है, फार्माकोडायनेमिक। फार्माकोडायनेमिक मतलब फार्माकोडायनेमिक टू वर्ड से मिलकर बना है, फार्माको एंड डायनेमिक। फार्माको का मतलब क्या होता है, ड्रग, एंड डायनेमिक का मतलब क्या होता है, इफेक्ट, ठीक है। ड्रग्स का इफेक्ट हमारी बॉडी पे क्या है, ये टर्म्स हमारा फार्माकोडायनेमिक हुआ, ठीक है। इसकी डिफिनीशन को देखते हैं क्या है, what does drug do to the body. हमारा जो ड्रग है हमारी बॉडी के साथ क्या कर रहा है, ये हमारा क्या हो गया, फार्माकोडायनेमिक। तो ये हम इसके थ्रू समझते हैं। जैसे हमने कोई ड्रग्स लिया, ठीक है, ड्रग्स लिया, वो ड्रग्स हमारी बॉडी में गया, ठीक है, ये ह्यूमन बॉडी है समझ लो ना, फॉर एग्जांपल ह्यूमन बॉडी है, ठीक है, ह्यूमन बॉडी में गया तो दो तरीके से एक्शन शो करेगा। पहला क्या होगा, effect of drug. Effect of drug का मतलब एक्चुअल वर्क क्या है ड्रग्स का, एक्चुअल वर्क क्या है ड्रग्स का। जैसे हमें हुआ है फीवर, ठीक है, फीवर हुआ है, मेरा टेम्परेचर बहुत हाई है, ठीक है, टेम्परेचर हाई है, ठीक है, तो हमने ड्रग्स कौन सी ली, ये हमारी बॉडी है जिसको फीवर हुआ है, टेम्परेचर बॉडी की बहुत ज़्यादा हाई है, ठीक है, और हमने ड्रग्स ले लिया पैरासीटामोल, ठीक है। पैरासीटामोल क्या करेगा, इस टेम्परेचर को रिड्यूस करेगा, ठीक है। अब ये जो टेम्परेचर हमारा हाई था, अब वो टेम्परेचर हमारा क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। तो ये हमारा ये जो ड्रग्स है, ये ड्रग्स का एक्चुअल ये वर्क है कि जो ड्रग्स है, टेम्परेचर हमारी बॉडी की हाई थी, हमने ड्रग्स क्यों लिया, हमें हमारे टेम्परेचर को लो करना है, ठीक है। तो टेम्परेचर लो होना ये एक्चुअल वर्क है ड्रग्स का, ठीक है। जैसे पेन हो रहा है, ठीक है, बॉडी में, यहाँ पे बॉडी में पेन हो रहा है, ठीक है, हमने पेन किलर लिया, तो पेन किलर लेने के बाद हमारा जो पेन है वो रिड्यूस हो गया, कम हो गया या ख़त्म हो गया, तो ये हमारे ड्रग्स का एक्चुअल इफेक्ट है। सेकंड क्या होता है, मैकेनिज्म ऑफ their action. अब ये ड्रग्स गया बॉडी में, ठीक है, बॉडी में गया, अपना इफेक्ट इन्होंने शो किया, क्या कि पेन को रिड्यूस कर दिया, यहाँ पे टेम्परेचर को रिड्यूस कर दिया, ठीक है, इफेक्ट शो किया, बट ये इफेक्ट कैसे शो किया, ठीक है, उसको हम बोलते हैं मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, किस प्रोसेस से शो कर रहा है उसकी स्टडी भी हम फार्माकोडायनेमिक में करते हैं। How did the drug do this work, ये जो वर्क कर रहा है, टेम्परेचर हाई है, ठीक है, लो कर दे रहा है, पेन हो रहा है, ख़त्म कर दे रहा है, तो कैसे ये वर्क को कर रहा है, इसकी भी स्टडी हम फार्माकोडायनेमिक के अंदर करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपको बहुत तेज़ भूख लगी है, आप कॉलेज में हो ना, बहुत तेज़ भूख लगी है, ठीक है, भूख आपकी बॉडी को लगी है, तो आप जाओगे कैंटीन में कुछ खाने, तो कैंटीन में कुछ खाया, मान लो कैंटीन में मैंने कुछ भी खाया, वो ड्रग्स समझ लो, ठीक है, एक एग्जाम्पल है, कोई भी चीज़ ड्रग्स नहीं होती, ऐसे खाया, ठीक है, तो हमने ड्रग्स जो चीज़ें खाई उसकी वजह से क्या इफेक्ट हुआ, हमारा भूख ख़त्म हो गया, हमें भूख लगी थी, हमने खा लिया, हमारा भूख ख़त्म हो गया। बट अब वो भूख जाके कैसे ख़त्म कर रहा है, वो पूरा जो प्रोसेस है, ठीक है, वो हमारा मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है। समझ में आया इतना, ठीक है। तो अब ये जो इफेक्ट है, ये जो इफेक्ट है ड्रग्स बॉडी में जाने के बाद जो इफेक्ट शो करता है, वो बहुत तरीकों से, क्या कहो तो दो तरीकों से शो करता है। ये जो ड्रग्स का इफेक्ट है दो तरीकों से शो होता है, desirable effect and undesirable effect. Desirable effect का मतलब क्या होता है, अगर ड्रग्स लेने के बाद आपको जो इफेक्ट चाहिए, जैसे आपने पैरासीटामॉल खाया क्योंकि आपको फीवर है, मतलब आपको फीवर रिड्यूस करना है, हमें फीवर रिड्यूस होने के लिए ड्रग्स लेना है, हमें पेन हो रहा है तो हमें पेन को रिड्यूस करने के लिए ड्रग्स लेना है, तो ये हमारा क्या हुआ, डिजायरेबल इफेक्ट, जिसके लिए हम ड्रग्स को ले रहे हैं। एंड अनडिजायरेबल इफेक्ट मतलब भाई मुझे उसके लिए, मुझे ड्रग्स जिसके लिए लिया उसके अलावा कुछ और चीज़ें शो होने लगी, उसको कहते हैं अनडिजायरेबल इफेक्ट, जिसके हमें इच्छा ना हो ना कि मुझे वो चीज़ें ना हो, उसको कहते हैं अनडिजायरेबल, पसंद ना हो, ठीक है। तो डिजायरेबल इफेक्ट मतलब डायग्नोसिस होता है, ठीक है, मतलब कोई ड्रग्स लिया तो वो हमारे डायग्नोसिस करेगा, प्रिवेंशन करेगा, वैक्सीन्स ले रहे हैं प्रिवेंशन करेगा, ट्रीटमेंट करेगा, ट्रीटमेंट करेगा जिससे हमारी हेल्थ इम्प्रूव्ड होगी, ठीक है। या तो आप डाइटरी सप्लीमेंट्स लेते हैं, फार्मास्यूटिकल्स ड्रग्स लेते हैं जिससे आपकी हेल्थ इम्प्रूव हो रही है, वो भी आपके इम्प्रूवमेंट में आएगी, हेल्थ इम्प्रूव हो रहा है, ठीक है।
नेक्स्ट है अनडिजायरेबल इफेक्ट। अनडिजायरेबल इफेक्ट मतलब side effect, side effect, adverse effect, toxic effect. Side effect क्या होता है? साइड इफेक्ट मतलब हमें ड्रग्स लेने से पहले पता होता है कि हमें ये इफेक्ट शो होने वाला है। जैसे वोमिटिंग हो गया, या तो पहले के जो सिरप आते थे, कोरेक्स वरेक्स सिरप आते थे, कफ सिरप होते थे, हमें पता होता था कि ये कफ सिरप लेने के बाद हमें स्लीपिंग कॉज होगी। It's called side effect. हमें पता है कि अगर हम एक कफ सिरप ले रहे हैं तो कफ सिरप लेंगे कफ से रिलीफ होने के लिए, but as a side effect हमें स्लीप कॉज होगा। स्लीप कॉज हो ये हम नहीं चाहते, बट स्लीपिंग कॉज होगी, it's called side effect. ठीक है। एडवर्स इफेक्ट मतलब साइड इफेक्ट के अलावा जो इफेक्ट्स हो रहे हैं ना, जिनको हमें पता ना हो, जैसे रैशेज हो जाना, ये सब क्या है हमारे एडवर्स इफेक्ट। टॉक्सिक इफेक्ट, हमारे बहुत सारे कुछ ऑर्गन्स हैं वो फेल्योर होने लगे पर्टिकुलर किसी ड्रग्स के यूज करने की वजह से, तो वो हमारे क्या हो गए टॉक्सिक इफेक्ट। ऐसे और भी बहुत सारे इफेक्ट्स हो होते हैं। तो ड्रग्स के कौन कौन से इफेक्ट्स हो रहे हैं? फार्माकोडायनेमिक में डिजायरेबल इफेक्ट, जिनकी हमें इच्छा है, हम इसीलिए तो खा रहे हैं ड्रग्स ना। ड्रग्स का इंटेक हम क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें यही इफेक्ट चाहिए। बट अगर ये इफेक्ट हमें हो रहे हैं तो उनके साथ ये जुड़ के आते हैं, ये दोनों भाई हैं समझ लो ना, कि अगर ड्रग्स लोगे तो इसके साथ ये आने वाले हैं, तो ये दोनों साथ में रहते हैं, तो ये साथ में कंबाइंड जो है वो हमारा है फार्माकोडायनेमिक। नेक्स्ट क्या है, बॉडी क्या रिस्पॉन्स कर रही है हमारी ड्रग्स को लेके, उसको हम बोलेंगे फार्माकोकाइनेटिक। ठीक है, तो फार्माकोडायनेमिक की सिंपल डेफिनेशन क्या है, what does body do to the drug. हमारी जो बॉडी है, ठीक है, ड्रग्स जाने के बाद क्या करती है ये हमारी बॉडी इस ड्रग्स के साथ। ठीक है, अब ये ड्रग्स है, ये हमारी बॉडी के अंदर गया, तो ये बॉडी के साथ, हमारी बॉडी इस ड्रग्स के साथ क्या कर रही है, ये हो गया हमारा फार्माकोकाइनेटिक। फार्माकोकाइनेटिक टू वर्ड से मिलकर बना है, फार्माको एंड काइनेटिक। फार्माको का मतलब होता है ड्रग एंड काइनेटिक का मतलब होता है मोशन, ड्रग्स का मोशन। ठीक है, it refers to the study of drug movement in throughout in the body. मतलब क्या होता है, फार्माकोकाइनेटिक में हमने ड्रग्स लिया, ड्रग्स अपने इफेक्ट को शो करने से पहले जो मूवमेंट हमारी बॉडी में करता है उसको हम बोलते हैं फार्माकोकाइनेटिक। ठीक है, ये मूवमेंट इन्वॉल्व होते हैं फोर प्रोसेस में, एडीएमई। ठीक है, एडीएमई, तो इसमें क्या होता है, A stand for absorption, D stand for distribution, M stand for metabolism and E stand for excretion. ठीक है, तो क्या होता है, अगर हमने कोई ड्रग्स लिया, ठीक है, ये हमारा ड्रग्स है, ये हमने अपनी बॉडी में लिया, ये ह्यूमन बॉडी में गया, ठीक है, मान लो ये ह्यूमन बॉडी में गया, फिगर साइड में आप देखते रहिए, ठीक है, ह्यूमन बॉडी में गया, तो सबसे पहले क्या होगी, ड्रग्स की एब्जॉर्प्शन होगा। हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में ड्रग्स जाके एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है। ये ड्रग्स गया स्मॉल इंटेस्टाइन में हमारे एब्जॉर्ब किया। एब्जॉर्ब होने के बाद अब ये क्या करेगा, डिस्ट्रीब्यूट करेगा। डिस्ट्रीब्यूट कैसे करेगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में एब्जॉर्ब हुआ, देन ये ब्लड में जाएगा, ठीक है। ब्लड में जाके अब ये डिस्ट्रीब्यूट होगा, क्योंकि ब्लड हमारा क्या है, सर्कुलेटरी ऑर्गन है, सर्कुलेट करता है चीज़ों को। तो अब ये ब्लड क्या करेगा, डिस्ट्रीब्यूट करेगा। देन ये अलग अलग ऑर्गन में जाके मेटाबॉलिज्म होगा, जहाँ पे इसकी ज़रूरत है, जो जिसके लिए हमने ये ड्रग्स लिया है वहाँ पे जाके मेटाबॉलिज्म होगा, अपना एक्शन शो करेगा। देन हमारी बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो जाएगा। एक्सक्रीट आउट होगा। हमारी ड्रग्स दो तरीके से होती हैं, वाटर सॉल्यूबल होती हैं, लिपिड सॉल्यूबल होती हैं। वाटर सॉल्यूबल रहेगा तो यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट आउट होगा हमारी बॉडी से, अगर लिपिड सॉल्यूबल है तो स्टूल के थ्रू हमारी बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो जाएगा, ठीक है। अब आपको कभी-कभी लगता है ना कि सर दर्द कर रहा है, दवा तो हम खा रहे हैं, पेट में जा रहा है, तो कैसे ट्रीटमेंट हुआ? तो हमारे इसी प्रोसेस के थ्रू वो ट्रीटमेंट होता है। ब्लड क्या करता है, ड्रग्स को लॉक एंड की मॉडल होता है ना। अब ये ड्रग्स लिया, ड्रग्स हमने लिया है पेन किलर के लिए, ठीक है, या फीवर रिड्यूस करने के लिए पैरासीटामोल लिया है, हमें फीवर है, तो ये जो एक ये चाबी है, ड्रग्स क्या होती है, चाबी होती है। अब पर्टिकुलर जहाँ पे हमें आ, उसकी ज़रूरत होती है वहाँ पे क्या होता है, ताला होता है। तो ये चाबी पूरी बॉडी में घूमेगी, लेकिन बॉन्ड कहाँ करेगी, उसी ताले पे, ठीक है। इससे अगर हमें सर दर्द हो रहा है, पेट में ही दवा जाता है, अब और पेट में हो रहा है स्मॉल इंटेस्टाइन, फिर ब्लड के थ्रू जब डिस्ट्रीब्यूट होता है तो ये अपने पर्टिकुलर रिसेप्टर को खोजता है, कहाँ पे हमें बाइंड होना है वहाँ पे जाके बाइंड होता है और अपना इफेक्ट शो करता है, मेटाबॉलिज्म होता है। एंड then फिर वेस्ट जो भी चीज़ें होती हैं एक्सक्रीट आउट हो जाती हैं हमारे यूरिन और स्टूल के थ्रू। समझ में आया? या फिगर थोड़ा सा देख लो। नेक्स्ट है स्कोप ऑफ PHARMACOLOGY Pharmacology के बहुत ज़्यादा स्कोप है, ठीक है। फार्मेसी का मतलब ही मुझे फार्माकोलॉजी समझ में आता है ना, फार्माकोलॉजी। तो पहले स्कोप को देखते हैं, टू स्टडी ऑफ डिजीज़ और डिसऑर्डर, पैथोफिजियोलॉजी। हमें किसी भी डिजीज़ और डिसऑर्डर के पैथोफिजियोलॉजी के बारे में स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। पैथोफिजियोलॉजी एक सब्जेक्ट है, आप जिसको अगर डिप्लोमा के स्टूडेंट होंगे तो फार्माकोथेरेप्यूटिक्स में पैथोजेनेसिस या पैथोफिजियोलॉजी पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो पैथोफिजियोलॉजी क्या है, हमारी ड्रग्स बॉडी में जाके कैसे वर्क कर रही है ना, आ, कैसे वर्क कर रही है, क्या उसकी पैथोजेनेसिस है, इफेक्ट शो कर रही है, वो हो गया पैथो, कैसे हमें डिजीज़ कॉज हो रहा है, ठीक है, डिजीज़ कैसे कॉज हो रहा है, pathophysiology. Study of pharmacodynamic already मैंने बताया, स्टडी ऑफ फार्माकोकाइनेटिक एडीएमई की स्टडी करते हैं, क्लिनिकल फार्माकोलॉजी एंड थेराप्यूटिक्स की स्टडी करते हैं, ड्रग्स के यूजेज, कॉन्ट्राइंडिकेशन मतलब क्या उसके साथ कौन सी ड्रग्स किस ड्रग्स के साथ नहीं लेना चाहिए, पोसोलॉजी, पोसोलॉजी का मतलब होता है ड्रग्स का कैलकुलेशन। अगर हम बच्चों को दे रहे हैं, जैसे पैरासीटामोल है, बड़े ले रहे हैं तो 650 एम जी ले रहे हैं, ठीक है, छोटे बच्चे ले रहे हैं तो उसको हाफ टेबलेट करके देना है, 500 एम जी देना है। तो पोसोलॉजी, वेट, एज, जेंडर के अकॉर्डिंग ड्रग्स कितने अमाउंट में आपको लेना है, इसकी स्टडी हम पोसोलॉजी में करते हैं। बायो अवेलेबिलिटी की स्टडी करते हैं, ठीक है। टू स्टडी ऑफ टॉक्सिकोलॉजी मतलब क्या है, टॉक्सिक सब्सटेंस, उनके एंटीडोट कैसे प्रिवेंशन करेंगे किसी भी डिजीज़ की, उसकी ट्रीटमेंट कैसे करेंगे, उसकी स्टडी करते हैं। To study of forensic science, investigation करते हैं न्यू न्यू ड्रग्स की, कोई भी डिजीज़ हो रहा है, ठीक है, फॉरेंसिक साइंस की स्टडी करते हैं। To study of pharmacovigilance, pharmacovigilance एक वाइड रेंज है, ठीक है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं, बहुत बड़ा एरिया है। इसमें किसी भी ड्रग्स की allergic response, hepatotoxicity and teratogenicity की स्टडी करते हैं ना, बहुत बड़ा रेंज है। टू स्टडी ऑफ फार्माकोजीनोमिक्स, ठीक है, फार्माकोजीनोमिक्स टू वर्ड से बना है, फार्माकोन एंड जीन, मतलब जीन का यूज करके हम ड्रग्स का, उम, स्टडी करना, ड्रग्स बना रहे हैं, ठीक है, उसकी स्टडी करते हैं। To study of new drug development, नए ड्रग्स को बनाने के प्रोसेस की स्टडी हम सब फार्माकोलॉजी में करते हैं। फार्माकोलॉजी की स्कोप बहुत बड़ी है। होप करती हूँ आपको ये वीडियो समझ में आई हो। अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, हम एक एक सिंगल बच्चे की कमेंट का रिप्लाई देंगे। और हाँ, हमारे नेक्स्ट वीडियो को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। Thank you so much.